हेलो एवरीवन वेलकम टू आवर चैनल आज की इस वीडियो में आप समाने ग्यान से जुड़े महत्वपूर सवाल और जवाब देखेंगे जो हर एक प्रतियोगीता परिक्षा के लिए महत्वपूर है अगर आप एक विद्यारती हैं और किसी भी प्रतियोगीता परिक्षा की तयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए ये आपके काम ज़रूर आएगा तो आए शुरू करते हैं पूशन नमबर वन भारत में चालू मुल्योपर प्रति वेक्ति न्यूतम आये वाला राज्य कौन सा है आए इसका सही जवाब जानते हैं भारत में चालू मुल्योपर प्रति वेक्ति न्यूतम आये वाला राज्य बिहार है कूशन नमबर टू केंद्र द्वारा लगाये जाने वाला कर गौन-गौन से हैं यह आपको बताना है आईए लाइन से जानते हैं कौन-गौन से कर होते हैं आई कर, निगम कर, संपत्ति कर, उत्तर अधारी कर, धन कर, उपहार कर, सीमा शल्क क्रिशी कर विश्व का सबसे पुराना शुलक क्या है आईए जान लेते हैं विश्व का सबसे पुराना शुलक सीमा शुलक है विश्व का सबसे बड़ा पेड कौन सा है आईए जान लेते हैं विश्वे का सबसे बड़ा पेड़ का नाम शिक होया है जिसको आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कुश्य नमबर फाइब फुट्व में कितने गुड़ सुत्र पाये जाते हैं क्या आप बता सकते हैं कुश्य नमबर फुट्व में कुल 64 गुड़ सुत्र पाये जाते हैं कुश्य नमबर फुट्व सुद्व जल की प्रकृती कैसी होती है इसका सही जवाब है उदासिन जी हाँ सुद्व जल की प्रकृती उदासिन होती है Q7. सूरी से आने वाले हानी कारक अल्ट्रा वॉयलेट रेस से सरीर को क्या प्रभाव पड़ता है? देखी दोस्तों, वो बहुती जादा खतरनाक होते हैं और उससे हमें तवचा का कैंसर हो सकता है Q8. विश्वतापमान में वृद्धी का क्या दुश परेणाम है? इसका सही जवाब है वर्षा की कम्मी जल वायू परिवर्तन और सूखा अकाल एवं बार्ड Q9. विश्व में जीव जन्तुओं का सनरक्षन किसके द्वारा होता है? आईए जान लेते हैं भारत में जीव जन्तू अकशन रक्षन भारती जीव जन्तू कल्यान बोट के दारा होता है वर्षन नमबर 10 क्या आप ये जानते हैं ताज महल को छती किस के कारण पहुच रही है अगर आप इसका जवाब नहीं जानते तो आईए जान लेते है मधुरा तेल शोधन शाला से निकले वायू प्रदूशन के कारण ताज महल को छटी पहुच रही है जिससे ताज महल को बहुत सरी कठीनाईयों का सामना करना पड़ रहा है उमीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे आज की इस वाले वीडियो में बस इतना ही रखते हैं उमीद करती हूँ आपको ये कोशन्स जरूर पसंदाए होंगे तो आज के लिए बस इतना ही